कमज़ोर तब रुकते हैं जब वो थक जाते हैं और विजेता तब थमते हैं जब वो जीत जाते हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है सत्रह सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में क्वेश्चन पूछोगे उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारा telegram चैनल ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं आप हमें, और वहां पे मेरे द्वारा बनाए गए करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे इसी टाइम पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहेगी। दोस्तों, इस करेन्ट अफेयर्स स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि हमारे कल के कॉन्टेस्ट के जो विनर हैं आकाश यादव जी हैं। आकाश यादव जी, आप हमें free online study point at the rate Gmail पे आप मेल करिए, आपको वहाँ पे वीडियो फाइल्स नोट्स मिल जाएंगे। दोस्तों यदि आप भी हमारे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप हमारे सिंपल से पांच सवालों के जवाब देकर आप पीडीएफ फाइल्स नोट जो तो प्राप्त कर सकते हैं। और रूल्स ये है कि आपको पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखना है। वीडियो के बीच में कभी भी आपसे पांच सवाल पूछूंगा, उन सवालों के आपको आंसर डिटेल में बिल्कुल लिखना है और बहुत ही यूनिक लिखना है, किसी का कॉपी नहीं करना है। जैसा कि अभी आप देख ले देख रहे हैं स्क्रीन पर आकाश यादव जी ने कितने बेहतरीन तरीके से आंसर रिप्रेजेंट किया है, कितने डिटेल तरीके से। इसी तरह आपको भी आंसर लिखना है। और प्लीज़ आप इस हमारे कॉन्टेस्ट के बारे में अपने दोस्तों के साथ ज़रूर बताएं, जितने भी गरीब और आर्थिक रूप से कमज़ोर छात्र हैं, स्टूडेंट हैं, उनकी मैं मदद करना चाहता हूं। सभी को पीडीएफ फाइल्स में शेयर करना चाहता हूं। प्लीज़ आप ज़रूर बताएं इस कॉन्टेस्ट के बारे में और इस वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर करें, सपोर्ट करें दोस्तों, प्लीज़ शेयर करके आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का करेन्ट अफेयर्स। वीडियो लाइक ज़रूर किया करिए उत्साह बढ़ाने के लिए। चलिए पहला क्वेश्चन है, 2018 दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन कप किस देश ने जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मालदीव। आपको बता दें कि मालदीव ने 2018 दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन कप जीत लिया है और ढाका में ये बंगबंधु स्टेडियम में फाइनल में उन्होंने मौजूदा चैंपियन भारत को दो एक से पराजित किया है। ठीक है, और मालदीव ने यह जीत 2008 में अपने पहले सैफ कप खिताब के 10 साल बाद प्राप्त हुई है। अब ये सैफ क्या है तो आपको बता दें कि एस ए डबल एफ, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों सैफ की? इसकी स्थापना हुई थी 1993 में, ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापना हुई थी। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि सात बार के चैंपियन भारत ने इस सम्मेलन में एक पसंदीदा टीम के साथ रूप में शुरुआत की थी। भारतीय टीम जिसमें ज़्यादातर अंडर 23 खिलाड़ी शामिल थे, टूर्नामेंट में एकमात्र नाबाद पक्ष था। यहाँ पे बात करें दोस्तों मालदीव की, तो मालदीव की जो राजधानी है वो है मेल माले, और करेंसी की बात करें तो करेंसी है मालदीवियन रूफिया। ठीक है, मालदीवियन रूफिया यहाँ की करेंसी है और राजधानी है माले। और प्रेसिडेंट की बात करें मालदीव की तो वर्तमान प्रेसिडेंट हैं अब्दुल्ला यामीन, अब्दुल्ला यामीन। ठीक है, दो दो हज़ार अठारह दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन कप किस देश ने जीत लिया है? जीत लिया है मालदीव ने, भारत को हराकर, ठीक है। और दोस्तों आज से रेलवे Group D के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, तो जितने भी स्टूडेंट के आज ग्रुप डी के एग्जाम हैं उन सभी को Online Study Point फैमिली की तरफ से बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएँ, ऑल द बेस्ट। आप अपने माता पिता का चरण स्पर्श करके जरूर जाइएगा, साथ ही अपने इष्ट देवता को जरूर याद करिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलैंड में ओपन बॉक्सिंग में एमसी मैरी कॉम ने कौन सा पदक जीता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है गोल्ड मेडल जीता। आपको बता दें पाँच बार भारतीय world boxing championship MC Mary Kom ने 48 किलोग्राम श्रेणी में अपना तीसरा गोल्ड जीता है, जबकि ज्योति गुलिया ने गुशी गुइश पोलैंड में महिलाओं के लिए सिलेसियस ओपन मुक्केबाजी टूर्नामेंट की इक्यावन किलोग्राम युवा वर्ग में जो तो देश का अकेला स्वर्ण पदक जीता, ठीक है। इसके अलावा बता दें कि वह अर्जेंटीना में अगले महीने होने वाली युवा ओलंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र भारतीय महिला मुक्केबाज है, ठीक है। तो पाँच बार भारतीय world boxing championship MC Mary Kom ने तो 48 किलोग्राम में अपना तीसरा गोल्ड मेडल जीता, जबकि ज्योति गुलिया ने जो तो इन्होंने महिलाओं के लिए सिलेसियन ओपन मुक्केबाजी टूर्नामेंट में इक्यावन किलोग्राम में युवा श्रेणी में देश का अकेला स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है। तो पोलैंड के सिलेसियन ओपन बॉक्सिंग में एमसी मैरी कॉम ने जो तो गोल्ड मेडल जीत लिया है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे बात करें अगर पोलैंड की तो कैपिटल है वर्सा पोलैंड की। और बात, बात करें यहाँ पे दोस्तों एमसी मैरी कॉम के दिन का जो जन्म हुआ था वो तो मणिपुर में, ठीक है, मणिपुर की हैं ये। और इन्होंने 2012 लंदन ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ने से पहले रेलवे Group D एग्जाम के लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा एक इंपॉर्टेंट बुक पीडीएफ फाइल्स है, आप परचेज कर सकते हैं, मात्र थर्टी रुपये की बुक है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ISRO P S L V C forty two कहाँ से लॉन्च करेगा? ISRO P S L V C forty two कहाँ से लॉन्च करेगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए श्रीहरिकोटा से, ठीक है। आपको बता दें कि इसरो यानी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने श्रीहरिकोटा से अपने ध्रुवीय प्रक्षेपण उपग्रह वाहन P S L V C forty two launch करेगा, यानी polar satellite launch vehicle P S L V, polar satellite launch vehicle, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों Satish Dhawan space space centre के पहले लॉन्च पैड से P S L V C forty two को लॉन्च किया जाएगा। और इसमें जो है तो सैटेलाइट टेक्नोलॉजी लिमिटेड यूके के दो पृथ्वी अवलोकन उपग्रह हैं, नोवासर और एस वन फोर, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि दोनों उपग्रहों को पाँच सौ तिरासी किलोमीटर सूर्य सिंक्रोनस कक्षा में लॉन्च करने को योजना है। P S L V C forty two जो यूनाइटेड किंगडम में अवलोकन उपग्रहों को ले जाएगा, इस वर्ष का पहला वाणिज्यिक लॉन्च है। यहाँ पे दोस्तों बात करें अगर इसरो के बारे में, इसरो के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो डॉक्टर के सिवान, डॉक्टर के सिवान इसरो के वर्तमान चेयरमैन हैं। इसरो का फुल फॉर्म है Indian space research organisation. ISRO का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका में। ये सारे फैक्ट आप नोट्स करते हैं ना, ये सारे फैक्ट आप नोट जरूर किया करिए, बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। तो इसरो के वर्तमान चेयरमैन हैं डॉक्टर के सिवान।
तो ISRO polar satellite launch vehicle C forty two कहाँ से लॉन्च करेगा? ये करेगा श्रीहरिकोटा से। या वहीं बात करें तो व्हीलर द्वीप की तो व्हीलर द्वीप ये स्थित है ओडिशा में और श्रीहरिकोटा स्थित है आंध्र प्रदेश में। आपको बता दें कि व्हीलर द्वीप का नाम जो है तो अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों रैपिड फायर क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बहुत डिटेल के साथ लिखना है, जिससे आप जीत सकते हैं, पा सकते हैं पीडीएफ फाइल्स। पहला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में पहला ब्लॉकचेन जिला आएगा? भारत के किस राज्य में पहला ब्लॉकचेन जिला आएगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के वैज्ञानिकों ने पहला एकल गुणसूत्र खामीर बनाया है? क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारतीय मूल के गणितज्ञ का नाम क्या है जिन्होंने फील्ड मेडल 2018 प्राप्त किया? फोर्थ क्वेश्चन है, एक सौ तेईसवां संविधान संशोधन निम्नलिखित में से किस विधेयक से संबंधित है? किस विधेयक से संबंधित है एक सौ तेईसवां संविधान संशोधन? फिफ्थ क्वेश्चन है, तीसरी ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के रूप में कौन सी फिल्म चुनी गई? तीसरी ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट फिल्म के रूप में कौन सी फिल्म चुनी गई? इन पांचों का उत्तर आपको जैसे मैंने बताया है, आपको प्रारूप बताया है, जैसे फॉर्मेट में पूरे डिटेल के साथ point to the to the point आपको लिखना है, पूरी डिटेल के साथ लिखना है, जिसका भी बेस्ट आंसर रहेगा, किसी कोई भी कॉपी पेस्ट नहीं करेगा। ज़्यादातर लोग कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, लेकिन हालांकि बहुत से लोग कमेंट कर रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन आंसर। तो प्लीज़ पार्टिसिपेट जरूर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा, मैं सभी कमेंट रीड करूँगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ध्रुवीय बर्फ को ट्रैक करने के लिए सैटेलाइट किसने लॉन्च किया है? इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी नासा, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि नासा ने आईसीई सैटेलाइट टू के रूप में जाना जाने वाला अपने आइस क्लाउड और land elevation satellite two, ICE का फुल फॉर्म क्या है? Ice cloud and land elevation satellite two launch किया, जो कि कैलिफोर्निया में वेंडेनबर्ग वायुसेना बेस से पृथ्वी के घटते ध्रुवीय बर्फ को ट्रैक करने के लिए माप डेटा एकत्र करने के लिए बेहद सटीक लेज़र का उपयोग करेगा, ठीक है। इसको बता दें एटलस यानी advanced topographic laser altimeter system के रूप में जाना जाने वाला यह लेज़र वैज्ञानिकों के विश्लेषण के लिए बहुत सटीक माप एकत्र करने के लिए प्रति सेकंड दस हज़ार पल्स को चलाता है, ठीक है। इसके अलावा बता दें बर्फ की सीट में परिवर्तन और समुद्र बर्फ मोटाई में परिवर्तन जो इसका कार्य करना है। तो ध्रुवीय बर्फ को ट्रैक करने के लिए सैटेलाइट किसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया नासा ने। अब यहाँ पे नासा के बारे में बात हो रही है तो नासा का फुल फॉर्म क्या है? National Aeronautics and Space Administration. क्या फुल फॉर्म नासा का? National Aeronautics and Space Administration. NASA की स्थापना हुई थी 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को, ठीक है, 1958 में, ठीक है। नासा के जो वर्तमान एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिम ब्रिंडेस्टाइन हैं, ठीक है। तो ध्रुवीय बर्फ को ट्रैक करने के लिए सैटेलाइट किसने लॉन्च किया? ये किया है नासा ने। इसरो के बारे में आपको अभी बता चुका हूँ, ठीक है। चलिए दोस्तों, आज काफ़ी कम क्वेश्चन थे क्योंकि कल संडे था, ठीक है। नेक्स्ट डे से आपको पूरे करेंट अफेयर्स के पंद्रह क्वेश्चन मिलेंगे। अब देख लेते हैं आज का, कल का उत्तर देख लेते हैं लास्ट वीडियो का।
क्वेश्चन पूछा था, भारत के अगले मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जिसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, न्यायमूर्ति रंजन गोगोई। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन, स्वच्छता ही सेवा आंदोलन किसने शुरुआत किया? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, तो इसका आंसर भी आपको बॉक्स में लिखना है। और जो रैपिड फायर क्वेश्चन इसमें आप Pdf notes पाते हैं उसका आंसर आप सभी को डिटेल में बहुत यूनिक और बेस्ट आंसर लिखना है। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपको रेलवे Group D exam के लिए ऑल द बेस्ट दोस्तों। बहुत ध्यान से एग्जाम दीजिएगा और हंड्रेड परसेंट अपना दे के आइएगा एग्जाम में। तो आपका दिन शुभ हो दोस्तों, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। और दोस्तों प्लीज़ आप पीडीएफ को हमारे शेयर ज़रूर किया करें और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ, कॉन्टेस्ट के बारे में ज़रूर बताएं। ठीक है, thanks a lot for watching. जय हिंद, जय भारत।